आज हम 21वीं शताब्दी में रह रहे हैं। बहुत फ़र्क है 19वीं शताब्दी 20वीं शताब्दी और 21वीं शताब्दी। 21वीं शताब्दी एक टेक्नोलॉजी की शताब्दी मानी जा रही है, क्योंकि जब हम चारों तरफ़ अपनी नज़र दौड़ाते हैं तो हर जगह आप देखेंगे टेक्नोलॉजी ही टेक्नोलॉजी। डिजिटल टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है, मोबाइल टेक्नोलॉजी है, इंटरनेट टेक्नोलॉजी है, और भी तरह तरह के कई तरह नए नए चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं। और बिना इस टेक्नोलॉजी के हमारा आज का काम नहीं होता। गए वो दिन जब माँ बाप, भाई भाई बहन और बच्चे और ऑफिस के लोग आपस में एक दूसरे से मिलते थे, बातें करते थे, हँसते थे, एक दूसरे के साथ अपने दुख दर्द को शेयर करते थे, लेकिन आज वो बिल्कुल गायब हो गया है। और इसी के बारे में मैं आज आपके सामने ये प्रश्न रखने वाला हूँ। प्रश्न ये है, क्या हम मशीन तो नहीं बन गए? जी हाँ, आपने ठीक सुना, क्या हम मशीन तो नहीं बन गए? इसी के बारे में मैं आपके सामने कुछ बातें रखना माँगता हूँ कि किस तरह से टेक्नोलॉजी ने हमारे ऊपर हावी होकर के हमसे हमारी स्वतंत्रता, एक जो मेल मिलाप, एक जो एक दूसरे के साथ बात करने का जो तौर तरीका था, रिलेशनशिप में, संबंध में, ऑफिस में, घर में, स्कूल में, हर जगह ये गायब हो गया और टेक्नोलॉजी ने इसका स्थान ले लिया है। अब जिधर देखो आप ऑफिस में जाइए, हर व्यक्ति अपनी कुर्सी पर बैठा है और टाइप कर रहा है कंप्यूटर पर या मोबाइल से कनेक्टेड है। कभी-कभी क्या होता है, मोबाइल से कनेक्टेड होते हुए टाइप कर रहा है, फिर कभी-कभी गलतियाँ भी हो जाती है। टेक्नोलॉजी ने हमें पूरे, हमारे पूरे समाज को एक तरह से आ, बिल्कुल बांध के रखा हुआ है। और जबकि हम इस ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जब रहते हैं तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत अच्छी चीज़ें भी होती हैं। अब जैसे कि हर चीज़ काम जो हम ऑफिस में करते हैं या घर में करते हैं, स्कूल कॉलेजेस में करते हैं, टेक्निकल इंस्टीट्यूट में करते हैं, बहुत सटीक है, बहुत आ, फास्ट होती है, बहुत ठीक रीति से वो होता है, एग्जाम एकदम सूक्ष्म रूप से ये काम होने लगता है। और आपको बस बटन दबाना है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा बटन दबाना है। अगर आपने गलत बटन दबा दिया तो जो काम आपने किया है पूरा का पूरा गायब हो जाएगा। अगर यही चीज़ अगर पुराने समय में अगर कहीं पर आप नोटबुक में लिख देते तो वहाँ बटन का सवाल ही नहीं, आप फिर से वापस पढ़ सकते थे। लेकिन कंप्यूटर में यह है कि आपको सही बटन दबाना है, सेव करना है और मतलब आपको हर एक चीज़ पर्टिकुलरली जाननी है। अब जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कोने में माँ बाप क्या कर रहे हैं, सबके पास मोबाइल है, सबके पास इंटरनेट है, बच्चा वहाँ कंप्यूटर देख रहा है, लोग मोबाइल देख रहे हैं, माँ बाप भाई बहन सब बिजी है, मतलब कोई एक दूसरे से बात नहीं कर रहा है। क्योंकि जो सोशल सामाजिक जो हमारे बीच में जो बंधन एक दूसरे के बीच में था वो टूट गया और हम बिल्कुल जैसे बोलते हैं ना इंडिविजुअल हो गए, एक अपने आप में एक व्यक्तित्व बन के बैठे, हमें दूसरों से कोई मतलब नहीं रहा। सो जो टेक्नोलॉजी हमारे बीच में आई है बहुत भारी क्रांतिकारी टेक्नोलॉजी है, वो हमारे फायदे के लिए है। मतलब आप, आप उदाहरण के रूप में आपको रेलवे स्टेशन लाइन में जाकर के खड़े होने की ज़रूरत नहीं है अपने कंफर्मेशन टिकट के लिए, आप ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं। आज देखिए साहब कितनी अच्छी बात है, अब आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। मतलब एक उदाहरण मैं आपको दे रहा हूँ, आपको बैंक में खड़े होकर के चेक लिख करके लाइन में फिर वो लेना हो, नहीं लेना होगा, बस आपको सही बटन दबाना है अपने मोबाइल में और मनी का ट्रांसफ़र हो गया या कोई भी चीज़। तो चलिए मैं कुछ बातों को आपके सामने यहाँ पर रखने की कोशिश करता हूँ। और पहली बात यह है, टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है अगर ये हमारे कंट्रोल में है तब। अगर टेक्नोलॉजी या मशीन हमें अपने कंट्रोल में ले लेती तो शायद हम मशीन ही बन गए। मनुष्य एक प्रकार से क्या बन गया, मशीन सा बन गया। अरे मेरा काम बाकी, अरे मेरा पर वो वो डेट निकल गई, अरे ये वो दौड़ धूप, हम उसी में रहते हैं। हम सामने खड़े हुए व्यक्ति पर ध्यान नहीं देते कि वो किन बातों से गुजरा है। हमारे माँ बाप, हमारे भाई बहन, हमारे बच्चे सब बिल्कुल अलग थलग, बिल्कुल अलग हो गए हैं, है ना, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी की देन है। अच्छी बातें भी आई और उसके साथ कुछ भी बुरी बातें भी हमारे सामने आती है। चलिए मैं कुछ बातों पर आपके सामने आपका ध्यान आकर्षित करना मांगता हूँ। पहली बात, हमारे पास दूसरों के लिए टाइम नहीं है। जी हाँ, हम इतने अपने कंप्यूटर में, अपने मोबाइल में, अपने नेट नेट इंटरनेट में जो काम होता या जो भी दूसरी चीज़ें हैं, व्हाट्सएप है और फेसबुक है। अरे साहब, नाम लीजिए तरह तरह की चीज़ें आजकल आ गई हैं और बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो हम उतने, इतने बिज़ी हो जाते हैं इन चीज़ों में कि हमारे पास, हमारे सामने जो व्यक्ति खड़ा है या खड़ी है या हमारे माँ बाप उन उन, उनके साथ टाइम स्पेंड करने के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। नहीं है। मैं बहुत बिज़ी हूँ। एक सबसे बड़ा बात ये क्या है? बहुत बिज़ी है। आजकल के टेक्नोलॉजी के ज़माने में क्या है? सब कुछ इतना फास्ट हो गया, फिर भी क्या है? हम पीछे रह जाते हैं। बिज़ी हूँ साहब, वो काम रह गया था, है ना? तो जैसे हमने देखा कि पहली बात टेक्नोलॉजी की जो नकारात्मक चीज़ें हमें दिखाई देती वो ये है कि हमारे पास टाइम की कमी है, स्पेशली संबंध आपस में संबंध बनाने में, बातचीत करने में, हम सिर्फ़ अपने मशीन से या टेक्नोलॉजी से ही आ, बिल्कुल कनेक्टेड रहते हैं। दूसरी बात हम देखते हैं कि परिवार वाले, अब जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, परिवार वाले हर व्यक्ति अपना या तो लैपटॉप लेके बैठा रहता है, मोबाइल लेके बैठा रहता है, या नेट से कोई गेम खेल रहा है। आपस में कोई बात नहीं होती है, चुपचाप से। और कभी अगर फ़ोन बज रहा है तो कोई उठा करके ले आता है। मतलब एक प्रकार का जो पहले जो रिश्ता था ना आपस में, खे खेल खेलना, मजाक करना, हंसना, बातचीत करना, गंभीर बातें करना, प्रार्थना करना, ये सब अब एक तरह से गायब हो चुका है परिवार वालों से। मैं तो ये बोलूँगा कि भाई आजकल तीसरी बात हम देखते हैं कि बाहर जाकर के खेलना तो बिल्कुल एक मनाही सी हो गई। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर में ही गेम्स हैं, आपके मोबाइल्स में तरह तरह के गेम्स हैं। आपने देखा होगा टीवी में एडवर्टाइजमेंट आता है कि ये खेलो तो ये, आप ये जीतोगे, इतना पैसा जीतोगे। तो लोग उसी को, मोबाइल को या कंप्यूटर को लेकर बैठे रहते हैं और गेम्स खेलते रहते हैं। चाहे आप देखेंगे कहीं पर जो बड़े-बड़े जो शॉप्स होते हैं गेम्स के, इलेक्ट्रॉनिक गेम्स, कंप्यूटर गेम्स, उसमें लगे रहते हैं। क्या है वो? कुछ भी नहीं है। इसके बजाय कि बाहर जा कर के वॉक करें, बैडमिंटन खेलें या जस्ट एक प्रकार का आ, चलें, ये आजकल कुछ भी नहीं होता है। क्रिकेट खेलें, कुछ भी नहीं होता है। बस हमारे जवान लोग लेजी से बन करके बिल्कुल उसी आ, क्या बोलते हैं, मशीन में, उसी इंटरनेट में इतना लगे रहते हैं कि बस वो बटन दबाते दबाते शायद थक जाएँ, लेकिन वो अपनी आ, इंटरनेट की जो चीज़ें हैं उससे अलग नहीं होते हैं। तो ये भी बड़ी आ, दुख की बात है हमारे उसमें। फिर हम देखते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं, जवान हैं, आपने देखा होगा कभी-कभी लोग चलते हुए बातें करते हैं, मोटर चलाते समय, बाइक चलाते समय, गाड़ी चलाते समय बात कर रहे हैं, जबकि आपको अच्छी तरह से पता है, हमें पता है कि गाड़ी चलाते समय हमें बात नहीं करना चाहिए क्योंकि एक्सीडेंट का कारण बन सकता है। लेकिन नहीं जी, हम इतने उसमें दासत्व में फंस गए हैं टेक्नोलॉजी के, मोबाइल के, कि नहीं हमें बात करना है। क्या पुराने समय में बिना मोबाइल के हम नहीं रहते थे? बिल्कुल रहते थे जी, और एक प्रकार का बड़ा अच्छा संबंध था सबके बीच में। अब हम एक तरह से अलग से हो गए हैं। क्या हम मशीन नहीं बन रहे हैं? ये प्रश्न है मैं आपके सामने, हम सबों के सामने रेज करना माँगता हूँ। हमारे जवान मोबाइल लेकर के फिरते रहते हैं। आपको अच्छी तरह से पता होगा कि जो ब्लू रेज आती हैं मोबाइल से, वो हमारी आँखों के लिए बहुत ना, नाशकारी है। जी हाँ, वो मोबाइल में जो ब्लू रेज हैं वो हाई फ्रीक्वेंसी वाली एनर्जी होती है, जो हमारे दिमाग में, हमारे दिमाग के लिए, हमारी आँख के लिए बहुत खतरनाक है। और बच्चे घंटों घंटों घंटों, चार पाँच घंटे, छः घंटे तो एक आम बात है जो बच्चे हमारे लगे रहते हैं इनमें। क्या हम टेक्नोलॉजी से इतने जुड़ गए हैं कि हम उसके बिना नहीं रह सकते हैं? आजकल लोग क्या मांगते हैं अपने गिफ्ट में? मोबाइल चाहिए साहब हमें, आप हमें मोबाइल दे दो। और अगर कोई नया मोबाइल मार्केट में आ गया, पापा ये वाला मोबाइल बहुत बढ़िया है, फिर नया आया वो न, मैं क्या हो रहा है हमारे समाज में, मसीह समाज में, मैं विशेष करके हमारे मसीह समाज की बात कर रहा हूँ, हमारे बच्चे इतने जिद पकड़ते हैं कि हमें दिला दो, या वो ले लेते हैं अगर वो आ, कमा करके ला सकते हैं। तो ये हम देखते हैं वो एक प्रकार से उनके स्लेव बन गए हैं, दास बन गए हैं। टेक्नोलॉजी ने हमको आ, पकड़ के रखा हुआ है एक तरह से, जबकि हमें टेक्नोलॉजी को अपने हाथ में रखना चाहिए। टेक्नोलॉजी हमें अपने हाथ में रखी है, और उससे जो वैल्यूज़ हैं, जो मूल्य चीज़ें हैं परिवार में, वो बिल्कुल धीरे धीरे ख़त्म होती चली जा रही है। और आ, मैं तो यूँ बोलूँगा कि आ, कई बार हम देखते हैं कि आजकल जब चर्च जाते हैं तो क्या है, बाइबल जो पुरानी जो किताब होती थी, पवित्र शास्त्र, वो अब नहीं ले जाते, अब मोबाइल ले जाते हैं। मोबाइल में पूरा होता है उनका वर्शिप, बाइबल पढ़ना। ठीक है, मोबाइल मैं भी ले जाता हूँ, लेकिन मैं क्विक रेफरेंस के लिए, जल्दी से निकालने के लिए ले जाता हूँ। अच्छा है कि हम अपनी बाइबल ले जाएँ और मोबाइल को घर में छोड़ दें, क्योंकि एक टेम्पटेशन होता है यार, किसका व्हाट्सअप आया, किसका फेसबुक में क्या वो उत्तर आया कि नहीं, और तरह तरह की जो क्यूरियोसिटी है आ, हमारे मन में, वो चर्च में बैठे हुए इसी बात पर विचार करते हैं, और जो सरमन जो प्रीच कर रहे हैं उस पर उतना ध्यान नहीं जाता है। पता नहीं आप में से कितने लोग मेरी बातों से सहमत हैं, लेकिन ये एक बड़ा भारी समस्या हमारे जीवनों में पाया जाता है।
अच्छा अगर आप किसी से पूछे, भाई, ये सहायता कर दो, यहाँ जाना, वहाँ जाना और या कुछ ऐसा काम है तो जनरली क्या बोलेंगे? अरे सर, सॉरी यार, मैं बहुत बिज़ी हूँ। मैं क्या हूँ? बहुत बिज़ी हूँ। अरे बिज़ी क्या है यार? अगर आप इतना बिज़ी हैं कि अपने भाई बहन चर्च के लोगों की सहायता नहीं कर सकते हैं, तब तो सच में साहब आप बहुत ही बिज़ी हैं। और टेक्नोलॉजी ने इतना हमें अपने ग्रैब में, अपने हाथ में ले लिया है कि हमारे पास दूसरों के लिए टाइम देना, स्पेंड करना बिल्कुल भी नहीं भाता है। और इस तरह से हम उस पाप के दलदल में फंस जाते हैं। आजकल क्या हो रहा है, मोबाइल में हम क्या देखते हैं, ज़्यादातर लोग क्या देखते हैं, जवान लोग उल्टे सीधे नंगे चित्र, पोर्नोग्राफी जिसे हम कहते हैं, अश्लील चित्र, अश्लील मूवीज आती हैं और वही हमारे नौजवान देखते हैं, चाहे वो लड़के हों या लड़कियां हों। अब हमारे माँ बाप सोचते हैं अरे नहीं बच्चा है सीख जाएगा, अरे कोई बात नहीं अभी तो दिन है। नहीं नहीं नहीं, आपको और हमारे माँ बाप को, अभिभावकों को ये देखना है कि मेरे बच्चे कहाँ जा रहे हैं, क्या देख रहे हैं, किस प्रकार की बातें वो व्हाट्सएप में भेज रहे हैं। कई प्रकार के क्रिमिनल केसेस भी हो गए हैं। जी हाँ, कई लोग, मैं देखता हूँ कि कुछ लोग व्हाट्सएप में या मोबाइल में, अपने फेसबुक में अपने लाइफ पार्टनर को ढूंढते हैं कि अरे वाह ये देखो, बिना उसको देखे ही बातचीत चलती रहती है। ये क्या हो रहा है? हम लोग मशीन से बन रहे हैं, मशीन के समान। हम लोग अब मनुष्य नहीं रहे जब परमेश्वर ने आपको और मुझको अपने स्वरूप में सृजा है। अब वो टेक्नोलॉजी वाली मशीन बन गई है, टेक्नोलॉजी वाली मनुष्य बन गई है। हमारे पास टाइम नहीं है दूसरों के लिए, है ना। और इस प्रकार से आ, समाज में बहुत सारी बहुत सारी बातें जो है लगातार नकारात्मक रूप से फैल रही हैं। तो अब क्योंकि हमारे पास एक दूसरे के साथ जो दुख है, जो मुसीबत है, जो सुख है, शेयर करने का कोई टाइम ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हम हमेशा मोबाइल में बिजी रहते हैं। आजकल हमारे जो अगुवे हैं, मैं सबकी बात नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन कुछ अगुवे हैं आ, अपने या पास्टर अगर हम कहें लीडर्स हैं, वो विजिट करना भी उतना नहीं करते हैं अपने लोगों को। क्यों? फोन से पूछ लिया, भैया हाँ जी आप कैसे हो, हम प्रार्थना कर रहे हैं आपके लिए, ठीक हो, हाँ बस हो गया खत्म। वो मोबाइल में दुआ कर ली। क्या हो रहा है? अरे साहब, उन्हें विजिट करना है, उनके दर्द दुख को जानना, उनके आंसुओं को देखना, उनके उनके चेहरे को देखना, उनके उनके साथ फील करना है। ये ये मशीन नहीं कर सकती, ये मशीन नहीं कर सकती, ये मोबाइल नहीं कर सकता। जी हाँ, तो कई मोबाइल ने एक तरह से कई तरह से आ, हमें अपने दासत्व रूप में ले लिया है। और कभी कभी आजकल हम देखते हैं कि लोग क्या करते हैं कि संडे सर्विस जो होती है वो कहाँ है? ऑनलाइन कर लेते हैं। ऑनलाइन हो गई साहब। और ऑनलाइन भी चर्च सर्विस हो जाती है। हालाँकि ये कोरोना के समय ऐसा हुआ था कि ऑनलाइन सर्विसेज़ हम करते थे और लोग घर में बैठ करके आराधना करते थे क्योंकि चर्च जाना एक तरह से खतरे से खाली नहीं था, लेकिन अब तो कोरोना की बात नहीं है। अब जो लोग आलसी हो जाते हैं बोले, अरे यार, ऑनलाइन में कर लेंगे, पास्टर साहब आप अपना वो भेज दीजिए जो भी एड्रेस है, वेबसाइट, फिर हम वहीं घर में ही कर लेंगे। हाँ? ये क्या हो रहा है हमारे मसीह समाज में? ये बड़े दुख की बात है। हम लोग मशीन से बन रहे हैं। हम वो प्रभु के सेवक, प्रभु के लोग, प्रभु के दर्द के, प्रभु के जो लोग हैं उनके सुख को हम पहचान नहीं पा रहे आपस में एक दूसरे से मिलने के द्वारा। हम अपने अपने इंडिविजुअल एक मनुष्य के रूप में अलग अलग से बिखर से गए हैं। क्या हम मशीन नहीं बन गए हैं या मशीन नहीं बन रहे हैं? अगर हमारी हालत ऐसी है तो ये बड़े दुखद वाली हालत है आ, इस ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी में। आपको अब बाहर जाकर के सामान, सब्जी, खाना वाना नहीं खरीदना है। आप बस फ़ोन उठाइए, ऑर्डर कर दीजिए साहब फास्ट फ़ूड, और बस टिनिंग टिनिंग आपके घर का दरवाज़ा घंटी बजा और आप खाना ले लीजिए। मतलब इतना हम इन चीज़ों पर निर्भर हैं, डिपेंडेंट है कि हम बाहर तक नहीं निकल सकते। मेरे प्रियो, जैसा कि मेरा शीर्षक है, क्या हम मशीन बन गए हैं? क्या हम में वो मनुष्यत्व नहीं रहा जो परमेश्वर हमसे चाहता है कि हम एक दूसरे से मिलें, जुलें, बात करें, गाना गाएँ, एंजॉय करें, हंसें, खेलें, कूदें। परमेश्वर चाहता है फेलोशिप करें, वचन सुने, वचन पढ़ें। एक बहुत अच्छा पद जो शायद आप लोग जानते भी हैं, लेकिन मैं फिर भी पढ़ दूँगा, पाया जाता है इब्रानियों की पत्री और उसका दस अध्याय और उसका पच्चीस पद। आप जानते हैं वहाँ पर लिखा हुआ है, और एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना ना छोड़ें। साफ लिखा यहाँ, और एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना ना छोड़ें, जैसे कि कितनों की रीति है, पर एक दूसरे को समझाते रहें और ज्यों ज्यों उस दिन को निकट आते देखो त्यों त्यों और भी अधिक यह किया करो। यहाँ नहीं लिखा है कि बस फ़ोन कर लिया और हो गया। नहीं नहीं नहीं, आपको उनको छूना है, उनको फील करना, परिवार के आ, अपनी परेशानियाँ हैं उनके साथ मिलकर के सहभागी होना है। ये मोबाइल में नहीं हो सकता, ये नेट में नहीं होता है, ये रियल पर्सन में जब व्यक्तिगत रूप से हम विजिट करते हैं, मिलते हैं। आज जब आजकल जब मैं लोगों को विजिट करता हूँ, इतने खुश हो जाते हैं, आइए आइए आइए, अरे बड़ी खुशी हुई आप आए। ऐसा लगता है कि वो बेचारे भूखे थे कि कोई उनको विजिट करे, कोई उनको उनकी आस दिला सके, प्रार्थना कर सके, बाइबल पढ़ सके। कितनी अच्छा लगता है। हाँ, अभी अभी बस जब मैं ये प्रचार कर रहा था इसमें आपके लिए कोई आया, हाँ ब्रदर आपसे मिलना मांग रहे थे। बहुत खुशी की बात है भाई, बहुत खुशी, आओ। और तब हमने चाय पानी और फेलोशिप किया, कितना अच्छा लगा। ये फोन में नहीं होता है, फोन में सिर्फ मशीन बातें होती हैं, मैकेनिक्स जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में, इंटरनेट, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें इसका मैं कोई नकारात्मक हमेशा ये नहीं दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत हमारे आजकल के 21वीं शताब्दी में बहुत ज़रूरी है, लेकिन हम इसके बंधन में ना आ जाएं। ये है, हम इसके स्लेव ना बन जाएं। अपने आप को, अपने टाइम को डिसिप्लिन करें कि कितना हम इसमें अपना टाइम देके जो काम हमें ज़रूरी है करिए। स्कूल में आजकल असाइनमेंट वगैरह मिल जाते हैं, होमवर्क, वो भी आपको आ, नेट में आ, आपको मिलेगा, मोबाइल में या कंप्यूटर में, आप करिए जो करना है, लेकिन अपने आप को डिसिप्लिन करके आप इन चीज़ों से अपने आप को बाहर निकालें और बाहर जा कर के सांस लें, लोगों से मिलें, खेलें कूदें, वॉक करें, विजिट करें, चर्च में मिलें, प्रार्थना मीटिंग यहाँ व्यक्तिगत रूप से मिलें, तब तो बात बनती है ना। सो मेरे प्रियो, अगर हम मशीन बन रहे हैं तो परमेश्वर, मैं सोचता हूं पवित्र आत्मा इसमें दुखित होगा कि हम एक दूसरे से नहीं मिलते। आइए हम मशीन नहीं, परमेश्वर के रूप में बने हुए व्यक्तित्व मसीह के, यीशु मसीह के बेटे और बेटियां मिलकर के एक दूसरे को बढ़ाएं, सिखाएं और संगति, व्यक्तिगत रूप से संगति कर सकें।